हेलो बच्चों, welcome back to the class. आज क्या पढ़ेंगे? स्टेबल अनस्टेबल इक्विलिब्रियम तक हमने पढ़ा है, डायपोल की बात चल रही थी, टॉर्क, नेट फोर्स सभी चीज़ें हमने देख ली हैं। हमें फॉर्मूला क्या मिला टॉर्क का, एक बार देख लो। टॉर्क का फॉर्मूला जो अभी हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं वहाँ पे यूजफुल होगा, सभी बच्चे देखें। टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, पी साइन थीटा, या वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो उसको क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखोगे तो पी क्रॉस ई हम लिखेंगे। चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं इसके ऊपर बेस, थोड़ा मैकेनिक्स से रिलेटेड, मोमेंट ऑफ इनर्शिया के रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करते हैं। चलो देखो यहाँ, तो यहाँ पे दिया है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो मैं इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉ कर दूँ यहाँ पे। दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड, और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर डायपोल रखा है। एज यूजुअल कहानी वही है, पिक्चर भी वही, हीरो भी वही। पिक्चर में इलेक्ट्रिक फील्ड और वो पिक्चर का हीरो डायपोल। तो हीरो यहाँ पे ऐसा रख दिया है डायपोल, ठीक है। ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, ठीक। और ये जो एंगल है वो एंगल गिवन है थर्टी डिग्री का, और डिस्टेंसेस गिवन है उसके डायपोल के सेंटर से। दिस डिस्टेंस मैं कहाँ से दिखाऊँ, यहाँ से दिखा। दिस डिस्टेंस इज एल बच्चों, और ये भी डिस्टेंस कितना है, एल है, ठीक है। This is electric field E here, ठीक है। अभी मुझे एक चीज़ बताओ, ठीक है, क्या ये डायपोल वही रहेगा क्या? क्या ये रोटेट होगा? इलेक्ट्रिक चलती इलेक्ट्रिक फील्ड में डायपोल को ला दिया, ऐसे रख, रोटेट होगा। तो हमें यही क्वेश्चन में पूछा है कि लग, बताओ कि इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा। तो क्वेश्चन को हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं। क्वेश्चन हमें पूछा है, हम इसको लिखते हैं find angular acceleration of the dipole, ठीक है। Angular acceleration of the dipole alpha कितना होगा वो बताओ। कोई नंबर तो नहीं आएगा, एक हमें फॉर्मूला काइंड ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। तो कैसे प्रोसीड करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, चलो देखते हैं। सिचुएशन हमें समझ में आई होगी आई होप। क्या सिचुएशन है, यहाँ पे डायपोल रखा है, ठीक है, और क्वेश्चन में गिवन है ये जो डायपोल्स है ना, इसका मास m है और इसका भी मास m है, तो बताना ज़रूरी है क्योंकि उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, तो हमने देखा कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर डायपोल को रखते हैं तो इसके ऊपर इधर फोर्स लगेगा, इसके ऊपर पीछे की तरफ फोर्स लगेगा, ठीक है। तो ये रोटेट होगा, ये क्या हो जाएगा, रोटेट हो जाएगा, ठीक है। तो रोटेट होगा मतलब टॉर्क लगेगा, टॉर्क लगेगा मतलब इसका एंगुलर एक्सेलरेशन होगा। तो वह एंगुलर एक्सेलरेशन फाइंड आउट करने को बोला है। चलो ना फिर फाइंड आउट करते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन को। कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमारे पास टॉर्क का फॉर्मूला है। टॉर्क का फॉर्मूला क्या है? P E sine theta, right. लेकिन यहाँ पे कहाँ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा की टर्म है, लेकिन मैकेनिक्स में टॉर्क का फॉर्मूला कुछ होता है, कोई मुझे बता सकता है क्या मैकेनिक्स के अंदर? आर क्रॉस एफ वाला नहीं, दूसरा वाला बताओ, in terms of moment of inertia, I into alpha, ठीक है। तो इन दोनों को हम इक्वेट कर देते हैं, I alpha is equals to P E sine theta, ठीक है। यहाँ से हमें अल्फा मिल जाएगा, alpha will be equals to P E sine theta divided by I, ठीक है। लगभग लगभग हो गया है हमारा क्वेश्चन। मैं पेपर को थोड़ा सा ओरिएंटेशन चेंज कर देता हूँ, ये लेते हैं ताकि हम स्क्रॉल डाउन करके लिख सकें। अभी मुझे बताओ कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया मुझे फाइंड आउट करनी है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगी यहाँ? क्या ये डिस्क्रीट पार्टिकल है या ये कंटिन्यूअस बॉडी है? ये जो दो चार्जेस है, these are discrete particles, ठीक है। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम निकालते हैं यहाँ पे। मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा? Mass into distance from the axis, उसके सेंटर से जा, कहाँ से रोटेट होगा ये? यही से रोटेट होगा ना, इसका एक्सिस ये है। तो यहाँ से इस एम का डिस्टेंस कितना है? एल है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या होता है? Summation of mass into distance between them का स्क्वायर, परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर। तो यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक तो स्केलर क्वांटिटी है, धड़ाधड़ से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे इसका मास m है, तो मैंने लिखा m, डिस्टेंस कितना है L, उसका स्क्वायर प्लस नीचे वाला मास m है और उसका distance from the axis of rotation is L, तो L स्क्वायर। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका कितना हो गया? टू एम एल स्क्वायर। इसको बॉक्स करके रख दिया हमने। वाह, मोमेंट ऑफ इनर्शिया रेडी है। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू बता दो, sine thirty degree one by two. तो यहाँ पे पुट करके हमारा आंसर रेडी हो जाएगा। That's alpha is equals to, अगर हम P को भी सब्स्टिट्यूट करना चाहते हैं तो P को हम क्या लिख सकते हैं? Q इंटू एल लिखूं या टू एल लिखूं? टू एल, क्योंकि distance between the charges is two L, ठीक है। तो सभी चीज़ों को यहाँ से उठा के हम पुट कर देते हैं और कुछ ऐसा दिखा देते हैं कि हम यहाँ पुट करने जा रहे हैं, एरो एरो एरो, और लिखते हैं अल्फा कितना आएगा इज इक्वल्स टू पी को मैंने लिखा क्यू इंटू टू एल। मुझे लगता है ना थोड़ा फॉन्ट छोटा करना ही पड़ेगा। So alpha is equals to Q into two L into E into one by two divided by moment of inertia two M L square. तो अल्फा फाइनली कितना मिल जाएगा, ये टू और ये टू कट हो गया, ऊपर का टू नीचे आ गया, एक एल और एक एल स्क्वायर का एल कट हो गया, Q E divided by two M L. Sir two कौन सा नीचे, ये वाला टू इधर आ जाएगा। सो अल्फा कितना मिला हमें, Q E upon two M L. This is the answer. ठीक है, थोड़ा सा लिंकेज क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, देख लो एक बार इस क्वेश्चन को। एंगुलर एक्सेलरेशन निकाला हमने, Q E upon two M L मिला हमें आंसर। समझे? और एक क्वेश्चन करोगे related to S H M, S H M का एक क्वेश्चन करते हैं। यस, चलो, तो let's take another question. Find the time period capital T, Q capital T छोड़ो, find the time period of oscillation, oscillation of a dipole placed in uniform electric field and slightly displaced from its equilibrium position. ठीक है, सॉर्ट ऑफ फॉर्मूला हमें यहाँ पे डिराइव करना है through this question. Time period of oscillation हमें फाइंड आउट करना है placed in an uniform electric field, जो डायपोल होगा तो उसको स्लाइटली डिस्प्लेस कर देंगे उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन से। देखो बच्चों, हम पहले इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल दें यहाँ पे। Let's draw some electric field over here. ये electric field uniform electric field ही होगी मोस्ट 99.99 केसेस में। यहाँ पे डायपोल रखा है, डायपोल कैसे रखा है, इक्विलिब्रियम पोजीशन में रखा है। ठीक है, सो किसी इक्विलिब्रियम पोजीशन को यहाँ पे दर्शाते हैं तो डायपोल ऐसे रखा होगा along the axis of electric field. यहाँ पे मान लेते this is plus Q, this is minus Q. ठीक है, इसको हम क्या करेंगे अभी स्लाइटली डिस्प्लेस करेंगे। ठीक है, तो इसको हम स्लाइटली ऐसा ऊपर डिस्प्लेस करते हैं, तो ये जो हमारा डायपोल है इसको स्लाइटली स्लाइट बहुत ज़रूरी वर्ड है यहाँ पे। ठीक है, बहुत ज़्यादा डिस्प्लेस करोगे ना, it will not perform S H M, it will oscillate but it will not perform S H M. ठीक है, तो हम इसको स्लाइटली डिस्प्लेस करेंगे। तो मुझे बताओ स्लाइटली डिस्प्लेस करने से क्या होगा, it will reverse back to equilibrium position. इसको ऐसे खींचा है, इट विल कम बैक। ठीक है, स्लाइट डिस्प्लेस करने से क्या होगा, due to its moment of inertia थोड़ा ऐसे होगा।
It will perform simple harmonic motion, ठीक है, एंगुलर एसएचएम परफॉर्म करेगा ये, ठीक है। तो उसका टाइम पीरियड कितना होगा ये हमें पूछा है। सो लेट्स कंप्लीट दिस। तो पहले तो हम इसको स्लाइटली डिस्प्लेस कर देते हैं। चलो भाई आपका समय आ गया है स्लाइटली डिस्प्लेस होने का। इसको हमने स्लाइटली डिस्प्लेस कर दिया, इसको डायपोल को, ठीक है, मतलब प्लस क्यू ऊपर चढ़ गया, माइनस क्यू यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये मान लेते हैं एंगल थीटा से हमने इसको डिस्प्लेस किया, ठीक है। तो इसको टॉर्क कहाँ लगेगा? इसके ऊपर टॉर्क इस डायरेक्शन में नहीं लगेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसको नीचे खींचेगी, अपने ओरिजिनल पोजीशन में कहेगी जा अपने ओरिजिनल पोजीशन में जा चल। तो अगर ये डिस्प्लेसमेंट स्मॉल है, ऑब्वियसली इस चार्ज पार्टिकल को कुछ मास होगा, बिकॉज ऑफ इट्स मोमेंटम ये क्या होगा, चार्ज पार्टिकल इक्विलिब्रियम से थोड़ा आगे जाएगा, यहाँ से फिर थोड़ा ऊपर जाएगा। So in between it will oscillate up and down, up and down, जब ये थीटा की वैल्यू छोटी होगी तो, ठीक है। चलो गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं, समझते हैं और, ठीक है। मुझे बताओ टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, फटाफट से बताओ, हम इसको कंटिन्यू करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, टॉर्क का फॉर्मूला क्या है हमने देखा पी ई साइन थीटा, ठीक है। So when displacement is very small, मुझे बताओ अगर डिस्प्लेसमेंट वेरी स्मॉल है तो साइन थीटा को क्या लिखूं मैं, साइन थीटा को क्या लिखते हैं हम अगर डिस्प्लेसमेंट छोटा होता है तो? कई बार हमने किया है ना, हाँ, साइन थीटा को हम क्या लिखते हैं, थीटा लिख देंगे, ठीक है। आई बात समझ में, साइन थीटा को थीटा लिखेंगे क्योंकि हमने स्मॉल डिस्प्लेसमेंट किया है, ठीक है। सो यहाँ पे टॉर्क इज इक्वल्स टू हम यहाँ पे लिखेंगे पी ई इंटू थीटा, ठीक है, पी इंटू थीटा, ठीक है। ये एक्सप्रेशन किसका होता है, जब हम काम करते हैं, हम इसको घुमाते हैं तब हमें एक्सप्रेशन किसका चाहिए, जब इलेक्ट्रिक फील्ड इस टॉर्क को रोटेट करेगी। Who is rotating this dipole, torque. हमने क्या किया है, हमने इसको डिस्प्लेस किया है, तो we are producing some torque. जब इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसको रिवर्स नीचे खींचेगा, हमने इसको थीटा एंगल से ऊपर खींचा, इलेक्ट्रिक फील्ड उसको थीटा एंगल से नीचे दबाएगी। सो, हम इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है वो हम लिखेंगे, तो यहाँ पे हम माइनस थीटा दे देंगे, ठीक है। We are interested to write the equation in terms of electric field ने लगाया हुआ टॉर्क। ये जो एक्सप्रेशन है ये हमने इसको रिवॉल्व किया है तब लगाया हुआ टॉर्क, ठीक है। तो हमने माइनस थीटा वहां पे लिख दिया, ठीक है। एक चीज हमने एसएचएम में देखी थी, चलो एसएचएम को मैं रिवाइज करके देता हूँ। एसएचएम में क्या कंडीशन होती है, एसएचएम कोई बॉडी परफॉर्म करती है तो हम क्या लिखते हैं, सबसे पहले तो यहाँ से शुरुआत होती है, F should be directly proportional to minus X, तो हम इसको लिखते हैं F is equals to minus K X. F को लिखते हैं हम M A, M A is equals to minus K X. हम यहाँ पे ए को क्या लिखते हैं फिर, minus K by M into X. तो हमें एक्सप्रेशन मिल जाता है कि अगर कोई पार्टिकल एसएचएम परफॉर्म करता है तो it should Follow this condition and the expression will look like this, acceleration is equals to minus omega square x. इस k by m को हम ओमेगा स्क्वायर पुट करते हैं, दैट्स द थिंग, और यही हमें ओमेगा से टाइम पीरियड मिल जाता है which is nothing but 2 pi by T. ठीक है, तो ये तो लीनियर एसएचएम की बात हुई, जब पार्टिकल, जब पार्टिकल ऑसिलेट करता है यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, तो a is equals to minus omega square x. हमारा पार्टिकल क्या कर रहा है, आहा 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 आहा, angular SHM, angular SHM, angular SHM. तो उसके लिए ये एक्सप्रेशन जो है, ये जो कंडीशन है एंगुलर एसएचएम के लिए, वो क्या लिखेंगे, instead of a what should we write here, alpha. ठीक है, ये माइनस ओमेगा स्क्वायर कांस्टेंट तो वैसे ही रहेगा। Instead of x what should we write here is theta. So this is the condition of angular SHM. ये तो लीनियर एसएचएम की कंडीशन हुई, वो हम क्लियरली यहाँ पे मेंशन करते हैं। ठीक है, this is for linear SHM. अगर हम वही यहाँ पे बात करेंगे for angular SHM, angular SHM, थोड़ा एसएचएम का कॉन्सेप्ट यहाँ यूज हो रहा है, that is alpha is equals to minus omega square theta. ठीक है, इस टर्म में हम हमारा ये टॉर्क का इक्वेशन अगर लेकर आते हैं तो हमारा काम बन जाएगा बच्चों। ठीक है, यस, तो हम क्या करते हैं, इस टॉर्क वाले इक्वेशन को हम कंटिन्यू करते हैं आगे। क्या इस टॉर्क को लिखा जा सकता है क्या I into alpha? Just previous example में हमने देखा टॉर्क को आई अल्फा लिखा जा सकता है, इस टॉर्क को इसके बराबर कर देंगे, that is minus P E into theta. Alpha के टर्म में इसको रीअरेंज करेंगे तो ये हो जाएगा minus P E by I into theta. ठीक है, इसको थोड़ा नीचे लेके आते हैं हम। ठीक है, अभी ये टर्म को हम ओमेगा स्क्वायर से रिप्लेस कर देंगे, तो alpha is equals to considering this term as my omega square, so minus omega square theta हमने लिख दिया। कंपेयर करके हमें ओमेगा स्क्वायर मिला पी ई अपॉन आई, है ना। ऐसे ही तो करते हैं एसएचएम का टाइम पीरियड फाइंड आउट करने के लिए। हम एक्सप्रेशन को इस फॉर्मेट में या इस फॉर्मेट में लेकर आने की कोशिश करते हैं। तो ये थीटा तो आ गया, ये माइनस साइन आ गया, ये अल्फा आ गया, मतलब ओमेगा स्क्वायर क्या होगा, P E upon I. So let's write down. So यहाँ से ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा पी ई अपॉन आई। तो यहाँ से कोई मुझे टाइम पीरियड का एक्सप्रेशन बता सकता है? पहले हम यहाँ से ओमेगा निकाल ले क्या, which is equals to under root of P E upon I. Two pi by T omega होता है, which is equals to under root of P E upon I. ठीक है, तो टाइम पीरियड कितना आ जाएगा बच्चों? टू पाई, ये टोटल टर्म उधर जाएगी, उल्टा फ्लिप मार दो उसको, under root of I upon P. P क्या पोटेंशियल एनर्जी क्या नहीं, dipole moment into electric field है, ठीक है। So this is the expression of particle when slightly displaced from its equilibrium position, which will perform simple harmonic motion with this time period 2 pi under root of I upon dipole moment into electric field. ठीक, तो let's summarize this. यहाँ से शुरुआत की हमने, इस क्वेश्चन को यहाँ से शुरुआत की, टाइम पीरियड पूछा था, स्लाइटली डिस्प्लेस किया और यहाँ से हमने इसको ये देखा, ठीक है। Alpha is equals to minus omega square theta के टर्म में हमने इसको लिखा, तो टाइम पीरियड का formula two pi under root I upon P E लिखा। इतना लिख लो जल्दी जल्दी, हाँ, फिर हम आगे चलते हैं। अगर अभी लिखना नहीं होता है तो you can write it afterwards, after the lecture I will share the PDF. चलाइए पुढे, चले आगे चले, बाकी क्वेश्चंस वगैरह तो ये कर लिए हमने, यस ठीक है। तो इसके बाहर आते हैं, बस इतना ही था रिगार्डिंग टॉर्क और मैकेनिक्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस यहाँ पे बनते हैं। हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, आगे आकर हम चलते हैं आगे ना, बिल्कुल हम पोटेंशियल की बात करते हैं ना, अभी डायपोल के कारण जो पोटेंशियल के फॉर्मूलाज हैं उसकी हम चर्चा कर लेते हैं कि on the axis, on the general point, on the इक्विपोटे-, इक्वी क्या इक्वेटोरियल पोजीशन फाइंड आउट करेंगे आप। हो गया बल्ले बल्ले। चलो तो नेक्स्ट बिट लगाओ, हेडिंग लगाते हैं ना, यहाँ पे हेडिंग लगाओ बढ़िया सा, potential due to, potential due to electric dipole, electric dipole, ठीक है। तो potential due to electric dipole इस हेडिंग के अंदर हम एक ट्री डायग्राम बनाने जा रहे हैं, ठीक है। क्या ट्री डायग्राम है, तो इसके तीन केसेस देखेंगे हम, ठीक है। जैसे हमने इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए देखे थे तीन केसेस, वैसे ही हम पोटेंशियल के लिए तीन केसेस देखेंगे डायपोल के लिए। तो मैं सभी को रिकमेंड करूंगा इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्मूले और पोटेंशियल के फॉर्मूले एक टेबल के अंडर लिखोगे ना, बहुत कंप्रेस हो जाएगा ये टॉपिक। सो पहले केस हम यहाँ पे देखेंगे on the axis of dipole, on the axis of dipole. दूसरा हम देखेंगे इक्वेटोरियल पोजीशन पे, ऑन इक्वेटोरियल पोजीशन।
ठीक है, on any general position, on any general position हम डाइपोल के कारण जो पोटेंशियल हो रहा है उसकी हम बात करेंगे। ठीक है, यहाँ से चलेंगे, इधर को आएँगे, यहाँ से यहाँ पे बढ़ेंगे हम, तो तीन फॉर्मूला हमें मिलेंगे। ठीक है, तो ये सिचुएशन को हम आगे लेकर जाते हैं on the axis of dipole. यहाँ पे लिखता हूँ मैं case one, on the axis of dipole. So let's draw the dipole. ये रहा dipole, minus Q plus Q, let's say the distances are given L and L. ठीक है, so along the axis, on the axis of dipole, मतलब यहाँ पे पूछ रहे हो, यहाँ पे कहीं एक पोजीशन पे हमें फाइंड आउट करना है, इधर किसी सेंटर से इसका डिस्टेंस नाप के दिया गया होगा x, हमें नेट पोटेंशियल फाइंड आउट करना है एट पोजीशन P। ठीक है, सो हम इसको लिखते हैं, लिटिल बिट डेरिवेशन है तो लिटिल बिट डेरिवेशन को हम लिख देते हैं। So net potential at point P हम लिख सकते हैं potential due to minus Q charge plus potential due to plus Q charge. मुझे बताओ potential due to minus Q charge यहाँ पे कितना होगा? ये तो पॉइंट चार्ज ठहरा, यहाँ से इसका डिस्टेंस नाप के बताओ, पोटेंशियल का फॉर्मूला लगाओ और मुझे बताओ क्या आएगा। Potential due to minus Q charge. चलो बच्चों चार्ज अप हो जाओ, चलो बताओ, आता है तुम लोगों को potential due to minus Q charge, बोलो। K Q upon minus K Q, minus K Q, right, potential के लिए नाइन, हाँ yes. So K into minus Q divided by, यहाँ से ये डिस्टेंस कितना है, टू एल प्लस एक्स, ठीक है। So will write that two L plus X, और यहाँ पे potential due to negative charge वो क्या होगा, potential due to negative charge K Q upon, ठीक है, देयर आर टू ऑप्शंस, हाँ ठीक है, यहाँ पे कंफ्यूजन होने के चांसेस ज़्यादा है। क्या हम इसको डिस्टेंस को ऐसा लिखे क्या, टू एल प्लस एक्स, या इसको एल प्लस एक्स लिखना होगा, इन दोनों में से कौन सा लिखे हम डिनो, क्योंकि कोई भी डिस्टेंस डायपोल का हम कहाँ से मेजर करेंगे, उसके सेंटर से मेजर करेंगे, ये फंडा यहाँ पे लगाना है, तो इसको एल प्लस एक्स लिखा, ठीक है, यस। इसके लिए क्या लिखेंगे, X minus L, so will write x minus L, ठीक है। अब इन दोनों को जोड़ देते हैं, इन दोनों में के क्यू कॉमन है, के क्यू कॉमन ले लेते हैं, तो this will be minus one upon L plus x plus one upon x minus L. इसे सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सॉल्व करते हैं इसे, तो ये हो जाएगा minus x minus L plus L plus x divided by L plus x into x minus L, ठीक है। सो एल प्लस एक्स को मैं इस एल प्लस एक्स को एक्स प्लस एल लिख सकता हूँ ना, वन एंड द सेम, क्योंकि वो एक्स माइनस एल को कॉम्प्लीमेंट करेगा, तो x plus L, L plus x था, एक्स प्लस एल लिख दिया, बाकी कुछ नहीं। क्या बचेगा अंदर, अंदर क्या बचेगा, ये हो जाएगा minus x plus L plus L plus x divided by, इसको क्या लिख सकते हैं हम डिनोमिनेटर में, x square minus L square. तो यहाँ ऊपर क्या कट हो रहा है, plus x minus x cut हो गया, ये के क्यू, अंदर मुझे मिला two L divided by x square minus L square. So ये हमारा जाना पहचाना दोस्त मिला हमें क्यू इंटू टू एल, इसको क्या लिख सकते हैं, P. So K P upon x square minus L square, this is the net potential at point P, ठीक है। अब इसके अंदर हम कुछ कंडीशन लगा देते हैं। Generally, generally what we take, x is very much greater to the L. So ये फॉर्मूला में क्या बन जाएगा, V at P is equals to K P upon L को हटा दो, नीचे क्या बचेगा, x square. So that is K P upon x square is the formula जिसको हम स्टार करके रखते हैं, ठीक है। और लगे हाथों, लगे हाथों, क्या लगे हाथों, सिचुएशन में पोटेंशियल एट पॉइंट पी हमें मिल गया, कितना मिला, के पी अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसका डायरेक्शन कोई बता सकता है क्या, पोटेंशियल का डायरेक्शन कोई मुझे बता सकता है क्या फॉर द एक्सिस? इसको डायरेक्शन ही नहीं होता क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक। चल, हमने जो पढ़ा था इसके पहले मुझे बताओ, electric field at point P along the axis point क्या फॉर्मूला मिला था हमें, electric field at point P, देख के बताओ फटाफट से, पीछे जाओ नोट्स में देख के बताओ मुझे। Electric field at this point P क्या फॉर्मूला हमें मिला था, के पी अपॉन एक्स क्यूब या टू के पी अपॉन एक्स क्यूब? तो this was two K P upon x cube था, ठीक है। और इसका डायरेक्शन, इसको होता है इलेक्ट्रिक फील्ड को direction in the direction of dipole, ठीक है। तो हम आई कैप लिख दे इसको, ठीक है। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि डाइपोल के लिए कारण जो, जो पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्मूले ना टेबुलेटेड फॉर्म में लिखना, ठीक है, समझ में भी आएँगे, ठीक है। यहाँ पे आई कैप क्या डिनोट कर रहा है, in the direction of dipole, यहाँ पे लिख भी सकते हैं E is parallel to P, ठीक, चलो नेक्स्ट केस की तरफ बढ़ते हैं। ये तो बात होगी हमारी अलोंग द एक्सिस, फॉर्मूला ये मिला आपके स्क्रीन के ऊपर के पी अपॉन एक्स स्क्वायर। आगे बढ़ते हैं सेकंड। अच्छा चलो मैं अगर इसका ग्राफ ड्रॉ करना चाहूँगा, ग्राफ भी पूछते हैं कई बार, इसका अगर हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं पोटेंशियल वर्सेस दिस डिस्टेंस एक्स, तो ये ग्राफ कैसे आएगा? Graph will be like this, ये भी नोट डाउन करना, ठीक है। यहाँ से एक चीज़ पता चली v is inversely proportional to x square है, यहाँ से एक पता चली E is inversely proportional to x cube है, ठीक है, क्योंकि इन टर्म्स ऑफ डायपोल हमने ये फॉर्मूलाज लिखे, यहाँ पे इसलिए एक्स स्क्वायर आया, यहाँ पे एक्स क्यूब आया। इन जनरल क्या आता है, potential is inversely proportional to x आता है and electric field is inversely proportional to x square आता है। हालाँकि ये डायपोल है तो वो पी की टर्म कंपनसेट कर रही है, इसलिए यहाँ पे नीचे एक्स क्यूब, यहाँ पे एक्स स्क्वायर आता है, ठीक है। रिवाइज करोगे तो ये छोटे पॉइंट तब पकड़ लेना, अभी बस ऊपर ऊपर से स्टोर करो माइंड में। चलो अभी आगे बढ़ाता हूँ मैं गाड़ी को, कुछ पेजेस ऐड करने पड़ेंगे। हाँ कल एग्जाम है ना हमारी, आज क्या तारीख है? तेरह, कल चौदह तारीख है। कल क्या है, ऐसा क्या खास है हमारे लिए कल? ओमेगा टेस्ट सीरीज का पेपर है। क्या सिलेबस है? कैलोरीमेट्री से वेव्स तक, कोई इसको मिस नहीं करेगा एग्जाम, ठीक है। मुझे सबका एटीट्यूड बहुत ही सीरियस चाहिए, ऐसे समझ के चलेंगे कि हमारी NEET या जे डबल ई का पेपर है और हम उसके लिए प्रिपेयर करेंगे और अटेम्प्ट करेंगे। सो मैं हेडिंग दे रहा हूँ, केस टू की तरफ चलते हैं हम। At equatorial position, equatorial position पे क्या आना चाहिए पोटेंशियल? डीपीपी में जो मौजूद थे वो बता सकते हैं। इक्वेटोरियल पोजीशन पे, इक्वेटोरियल नहीं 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 नहीं, एट दिस पोजीशन पी हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। इसके डिस्टेंसेस हम दूसरे कलर से दिखाएँगे इस बार। नहीं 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 नहीं, डीपीपी के अंदर ऐसा क्वेश्चन था, उसका आंसर वहाँ हाँ जीरो आना चाहिए, ठीक है। जीरो आएगा नहीं आएगा देखेंगे ना। तो हमें पी पोजीशन पे पोटेंशियल फाइंड आउट करना है, ठीक है। So let's find out the potential at P due to this, uh, minus Q and plus Q charges, ठीक है। बड़ा सिंपल सा होता है पोटेंशियल निकालना, उसमें बस दो पोटेंशियल है, एक बिकॉज ऑफ माइनस क्यू, एक बिकॉज ऑफ प्लस क्यू, उन दोनों को ऐड कर देंगे। तो मुझे ये डिस्टेंस चाहिए और ये डिस्टेंस चाहिए। ये डिस्टेंस कितना है, how much is this distance, ये L है, ये x है, तो under root of L square plus x square आ जाएगा, और सिमिलरली ये भी L square plus x square आ जाएगा यहाँ, ठीक है। So potential at point P, because of this negative charge हम क्या लिखेंगे, K minus Q divided by L square plus x square plus potential due to plus Q charge, what we will write बेटा, K plus Q upon under root of L square plus x square, 0। So equatorial position पे पोटेंशियल कितना आएगा, 0। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड 0 आ रही थी क्या वहां पे? W K T, we know that electric field at potential पे कितनी है बताओ, क्या फॉर्मूला है, what is the formula electric field, K P by x cube, K P by x cube. इसका डायरेक्शन प्लस आई कैप या माइनस आई कैप, मतलब ये, ये आई कैप है तो in the direction of potential है या इन द अपोजिट, तो हमने देखा वो in the opposite direction of potential होता है, ठीक है। तो ये एक मिल गया हमें फॉर्मूला। इसका क्या ग्राफ बनाओगे, वो तो ज़ीरो है तो कोई ग्राफ ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये बातें हो गई इक्वेटोरियल पोजीशन पे, बस पोटेंशियल के इतने केस। तीसरी केस, थर्ड केस है ना, कौन सी है थर्ड केस, जनरल पोजीशन के लिए। हमने दो केसेस कवर किए, on the axis, on the equatorial position, on any general position देखते हैं। चलो तो केस थ्री यहाँ पे हम लिखेंगे, case three on any general position, ठीक है। ड्रॉ करते हैं सिचुएशन, डायपोल, कोई पार्टिकल P यहाँ पे है जिसका एंगल है थीटा, आर डिस्टेंस दूरी पे है ये, ठीक है। तो यहाँ पे पोटेंशियल एट P हमें फाइंड आउट करना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमने इस डायपोल के दो टुकड़े करेंगे। दो टुकड़े डायपोल के सर? यस। चाकू छुरी है क्या किसी के पास? डायपोल के टुकड़े करने हैं हमें दो। दो टुकड़े कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? एक अलोंग दिस और एक परपेंडिकुलर टू दिस। कोई मुझे ये बताएगा ये डायपोल का कंपोनेंट कितना होगा? ये डायपोल अगर P है, इस डायग्राम को नीचे देखो, ये अगर डायपोल P है ये एंगल थीटा है, उसके दो कंपोनेंट्स मुझे चाहिए, ये एक कंपोनेंट और ये एक कंपोनेंट। ये कंपोनेंट क्या पी कॉस थीटा नहीं हो जाएगा, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड में बनाया था वैसे ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, P sine theta. So because of P sine theta ये पोजीशन पी पे कितनी पोटेंशियल क्रिएट होगी and because of P cos theta कितना पोटेंशियल होगा, ठीक है, राइट। तो इसको पकड़ो भैया, catch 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 catch. Potential at point P, potential ना क्यू कर देते, वो पी पी मैच हो गया यहाँ पे, क्यू नहीं के ले लेते हैं, ठीक है, दिस पॉइंट इज के, क्योंकि पोटेंशियल का पी और ये position of particle P match हो गया। तो मैं जानना चाहता हूँ कि इस के पॉइंट पे पोटेंशियल कितनी होगी, ठीक है। सो हम यहाँ पे लिख सकते हैं potential due to P cos theta plus potential due to P sine theta, ठीक है। So at K point potential due to, मुझे बताओ पी साइन थीटा कितना होगा। पी साइन थीटा के लिए ये पॉइंट कैसा है, it is like an equatorial point, तो पी साइन थीटा के कारण जो पोटेंशियल होगा वो होगा जीरो, और पी कॉस थीटा के कारण it is like an axial point, axial point पे उसका फॉर्मूला हम लिखेंगे, वो क्या मिला था हमें, K P by R square, बस इसको कॉस थीटा लिख देना। तो yes, at a point K you got the formula K P cos theta upon R square. यार मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ यहाँ पे कितनी मिल गई थी हमें, electric field at point P, general point, क्या फॉर्मूला था, कोई बता सकता है? Electric field K P upon R cube under root one plus cos square theta, ये हमारा फॉर्मूला था उसके लिए, ठीक है। तो बड़ा आसान हो जाएगा अगर हम इसको टेबुलेटेड फॉर्म में लिखते हैं तो। That's it for the today. Electric field potential का हमने ये देखा। कल मोस्टली हम इस टॉपिक को ख़त्म करेंगे, सेकेंड बीट को, जहाँ पे हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, ठीक है। Potential energy and work for the dipole, ये लास्ट वाला बीट हमारा बाकी है जिसे हम कल कवर करेंगे, ठीक है। कल तुम लोग एग्ज़ाम दोगे, चार बजे के आसपास मैं एग्ज़ाम अपलोड कर दूंगा ओमेगा टेस्ट सीरीज़ का। ये हमारा 2021 जून से जुलाई से सीरीज़ स्टार्ट हो गई है, पहला पेपर रहेगा फोर्टीन को पहला पेपर है। पहले मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर लेता हूँ। बाय बाय बच्चों, कल के लेक्चर में मिलते हैं।